हैं छोग के लिए सल से रिलेटेड जितने कोस्चेंस आते हैं यह इंपोर्टन के अईंग इंगल्स के बच्चोंके लिए हैं शोफश में लिए हैं अधिक vicious से इसको कर पाएं ठीक है तो सबसे फिर्ट कोश्चन है कि विच ओर इस आर कॉल्ड पावर हाउस अफ तो हम लोग बोल और गालिल्ट यानिकी कि को सिकांग को पावर हाउस अफ सेल कहा जाता है यानिकी माईटोकंट्रिय ओका जाता ही हम सभी जानते हैं सुसाइड बैग है स step function of nucleus silos are not worth can inikte 바라 कुंद्र कर चा कम हो सकता है तो गारता है genetic information देता है आ ऑ चला करता है कॉन्ट्रोल करते हैं सेंटर को उसके बाद नेम टू और ऋरड मैटेरियल ऐसे दूरट吗 बना चुई क्मठ जिनका बटाई बढ़ता है अपना कुछ इसका राइट एंसर है नेम दफ प्लास्टेट्स विच इस्टोर्ज स्टार्ज और एंड प्रोटीन ग्रैनलिज तो लिउको प्लास्ट में होता है एक ऐसा प्लास्टिज यानि ऐसा लौक का नाम बताइए लिउको प्लास्ट है उन में क्या है नेम दसेल ओर्गनलिज विच इस दर एवल तो डिस्ट्रोई डैमेज ओल्ड डैमेज ओल्ड या वर्न आउट सेल तो हम लोग क्या जानते हैं लाइजोजोम यह इस तरह की कोश्चन्स आते हैं घुमा घुमा के आएंगे आप लोग के पास मतलब उनको जो कोश्चन्स है वो लिविंग और्गानिजम में सेल की खोज किसने की थी तो जो राइट एंसर है वो है लियोविन होक ठीक है और 1674 में वेर दग्रोमोजोम लोकेटेट इन असेल क्रोमोजोम सेल के बितर कहां लोकेट होता है और वाटर देयार कंपोज्ड और किस तरह से बने हुए होते हैं तो सबसे पर इसका अंसर होगा है निूइज और कंपोजीशन क्या होगा डी नअ आट प्रोटिन थीचह नेमं दर Smallest Organis Originalis Largeest Cell Organis Plants के भी तर Plasties हो सकता है Plasties ज़ों कहते है Largeest Cell Organis In Animals Midocondria हो सकता है Largeest Cell Nucleus हो सकता है L lately Ch중hand , Cloroplasta сторон इह important questions है मैंने इसको short type में लिख के रखा है आप लोग के लिए इसके बाद के question है what is tonoplast tonoplast क्या होता है the membrane of vacuil is known as tonoplast vacuil के वी उपर जो membrane होता है जो पड़त होती है जिल्ली होती है उसको tonoplast के नाम से जाना जाता है गॉल्गी बॉड़ी या गॉल्गी ऑपरेटर्स के दो कारिया बताईए two function of गॉल्गी बॉड़ी तो गॉल्जी का या गॉल्गी बॉड़ी आप कह सकते हैं गॉल्गी बॉड़ी help in the formation of cell plate, cell plate के formation यानि उनके बनाने में सहायता करता है फिर formation of lysosome, lysosome के बनाने में भी यह help करता है mention the function of a cell wall, cell wall का यानि कोशी का भीत्ती का क्या काम हो सकता है cell wall provides shape, a car, rigidity, state, protection of cell किसी भी cell का protection में काम करता है which part of the cell is called brain of the cell cell के किस पार्ट को कोशी का मस्तिस कहा जाता है nucleus, nucleus यानि कि केंद्रक को कहा जाता है as it controls all activities of the cell क्यों कहा जाता है क्योंकि यह cell के भीतर केंद्रक cell के activities को control करता है उसके कारे को control करता है next question है who discovered cell in organism give an example of unicellular यानि एक कोशी किये organisms का नाम बताइए who discovered cell in organism किसने खोजा था किसने सर्च कि तो Robert Hooke ने 1665 में खोजा था और discover किया था और एक कोशी किये जिव में amoeba लिख सकते हैं परामोशियम लिख सकते हैं ठीक है state the full form of ATP full form of ATP क्या हो जकता है adonocene adonocene triphosphate ठीक है name the cell organelles responsible for intracellular transport एक ऐसे cell organelles का नाम बताइए जो कि intracellular transport में सहायता करते हैं ठीक है तो इंडो प्लाज्मी क्रेटिकूलम कहा जाता है और उसके बाद है नेम दप्लास्ट इस एक ऐसे लवक का नाम बताईए involved in conversion of a green brinzal to violet जो green brinzal को green brinzal means हरे बैंगन को violet color में convert करने में काम करता है तो जो non green chromoplast होते हैं वही क्रोमो प्लास्ट होते हैं वही कहां सायता करते हैं ठीक है उसके बाद why mitochondria is called powerhouse of cell mitochondria को powerhouse of cell क्यों कहा जाता है mitochondria is the major seat of production of ATP जो कि ATP के formation में सबसे ज़्यादा उत्पाद में यह सहायता करता है used as a source of energy of the various cell functions जो कि इस energy को क्या किया जाता है cell के कोसिका के भीतर जितने काम होते हैं उसमें यह source यह जो energy उसमें काम मिलाई जाती है यह शुरूत इसलिए इसलिए mitochondria को powerhouse of cell कहा जाता है ठीक है तो इस तरह से आप बहुत सारे questions और भी आप देख सकते हैं अपने मन से भी कुछ book से भी देख सकते हैं तो आप जितना जादा घहराई में बढ़ते जाएंगे आपको क्या होगा उतना ही आपको idea भी होते जाएगा उतना ही knowledge होता जाएगा और आप अच्छे से किसी भी exam में किसी भी चाहे वो स्कूल का exam हो competition का exam हो आप कर सकते हैं बहुत अच्छे से कर सकते हैं ठीक है तो मैंने कोसिस किया है आप लोगों के लिए आप लोगों बहुत बसंद आए और और मैं आगे भी इस तरह के बहुत सारे वीडियो लेते हुए आऊंगी कोसिस करूंगी ताकि आप लोगों को आप लोगों के लिए इस तरह से जोड़के रखे हैं ताकि आप लोग अच्छे से इसको देख लीजिए और कोसिस करूंगी तब तक आप लोगों के लिए और नेक्स्ट हम लोगों के आते रहें जैसे टीसूज है और भी जितने भी टॉपिक होंगे और पूरे चैप्टर से रिलेटिड जितना भी टॉपिक होगा मैं उसको कवर करनी की कोसिस करूंगी तब तक आप इस चैनल को देखिए और इससे और भी ज्यादा लाइन करिए उमीद है आप लोगों का जो एक्जाम में हैं इसी से रिलेटिड कोस्टन आते हैं और यह एक्जाम बगरह में भी इस तरह से कोस्टन साते हैं जो सौट कोस्टन पूछे जाते हैं इस तरह से आप सौट कोस्टन की तैयारी आराम से कर सकते हैं किके तो किप वाचिंग थैंक यू बबाई सी यू